Subscribe Intellectual Indies and press the bell icon and never miss any update.
तो ये कहानी है आज से हजारों साल पहले की, जब हमारे पूर्वज meditation करते करते अपने अंदर घुस गए तो उन्होंने देखा हमारी बॉडी के अंदर बहुत सारे एनर्जी सोर्सेज है जहां से हमारी बॉडी एनर्जी एमिट कर रही है और वही एनर्जी हमारी बॉडी को चला रही है और उसी एनर्जी के हिसाब से हमारी लाइफ चेंज होती है और ये एनर्जी यूनिवर्स के थ्रू आ रही है। फिर कुछ गुरुओं ने अपनी रिसर्च टीम बनाई और उन्होंने रिसर्च करने की कोशिश करी कि कितने एनर्जी सोर्सेज है हमारी बॉडी के अंदर। तो ओवरऑल बहुत सारे एनर्जी सोर्सेज निकले पर मेजॉरिटी ऑफ सात एनर्जी सोर्सेज निकले, तो उनको कहा गया सेवन मेजर Chakras. जैसे आप नाम से समझ सकते हैं, chakra का मतलब क्या हुआ, चक्र है और वो घूम रहा है। तो उन्होंने देखा जो हमारी एनर्जी सोर्सेज है वो रिवॉल्व हो रही है, जैसे कि मोटर चलती है, मोटर चल रही है और वहां से एनर्जी बाहर निकले जा रही है। जैसे आपने देखा होगा कि कोई भगवान की फोटो होती है, उनके पीछे एक चक्र बना होता है, वो भी एक पार्ट ऑफ चक्र है। अगर यहाँ चक्र है, यहाँ चक्र है, अलग अलग जगहों का अलग अलग मतलब है। जैसे कि मान के चलिए कोर chakra जो रूट chakra होता है, जो हमारे बॉटम ऑफ स्पाइन के अंदर होता है, वो हमको एनर्जी प्रोवाइड देता है। जैसे बहुत सारे लोग होते हैं जो फुल ऑफ एनर्जी होते हैं, जहां पे भेज दो बोलते रहेंगे बोलते रहेंगे, कुछ भी करते रहेंगे। तो उन लोगों का जो बॉटम chakra होता है, रूट chakra होता है, वो ओपन होता है। और कई लोग होते हैं जो हमेशा भिड़ने के लिए तैयार होते हैं, क्या भाई मुझसे लड़ेगा, मुझसे लड़ेगा, मुझसे लड़ेगा। तो ऐसे लोगों का ब्लोन ओपन होता है, मतलब बहुत ज्यादा खुला होता है chakra. इस चक्कर में वो जो उनकी एनर्जी होती है वो उनके गुस्से के थ्रू बाहर निकलती है। तो इस पूरी सीरीज के अंदर हम सारे Chakras के बारे में समझेंगे कि क्या-क्या chakra होते हैं और किस-किस का क्या-क्या मतलब होता है, और आपका जो chakra है वो ओपन है, क्लोज है या एकदम खुला हुआ है, और आपको क्या करना चाहिए। तो अब से हर थर्सडे एक वीडियो आएगी एक chakra के ऊपर, और कोशिश करेंगे हम अगले सात हफ्ते के अंदर सातों के सातों chakra खत्म कर दे, विद meditation, विद पता लगाना कि आपकी खुली हुई है, बंद है, सब कुछ। हाँ, एक और बात मैं आप सबको एक बात रिकमेंड करना चाहता हूं कि प्लीज इस पे ट्रस्ट करना। मैं आपको हर हफ्ते एक chakra के बारे में बताऊंगा, एक हफ्ता पूरा chakra उसके ऊपर काम करना। कुछ स्पेसिफिक meditation होगी, आपको वो meditation करनी है, लेके चलो अपने दिन का बीस मिनट निकाल लो रोज का। तो जैसे मान के चलिए अगले हफ्ते हम रूट chakra के बारे में बात करेंगे, तो आप अगले हफ्ते के पूरे पूरे टाइम पे अपने रूट chakra के ऊपर काम करना, सिर्फ बीस मिनट रोज के देना। उसके अगले हफ्ते हम सैक्रल chakra के बारे में बात करेंगे, तो आप उसको तो करना ही, साथ के साथ रूट chakra को भी पकड़ लेना, वही बीस मिनट के अंदर सारा का सारा खत्म करने की कोशिश करना। पंद्रह मिनट सैक्रल को देना, पांच मिनट रूट को देना। ऐसे करते करते सात हफ्ते के अंदर आप meditation को परफेक्ट कर लेंगे। और बहुत सारी मैं आपको टिप्स देता रहूंगा, साथ के साथ हैक्स देता रहूंगा कि भाई किस तरीके से आप meditation को बेटर तरीके से कर सकते हैं। इन Chakras के अंदर बहुत सारे ऐसे chakra हैं जिनको आप बहुत प्यार से कंट्रोल कर सकते हैं। मतलब एक हफ्ता meditation करी प्रॉपर तरीके से, आपने अपने chakra को क्लोज कर दिया या फिर ओपन कर दिया। जैसे कई लोगों का बहुत ज्यादा खुला हुआ है तो आप उसको नॉर्मल तरीके से ला सकते हैं, और कई लोगों का एकदम बंद है तो वो लोग शुरू कर सकते हैं। जैसे कि मान के चलिए किसी का ब्रेकअप होता है तो क्या होता है भाई, वो एकदम उदास हो जाता है, अकेले में चला जाता है, उसको फोन मिलाओ, भाई क्या चल रहा है, भाई उदासी। तो वैसे लोगों का जो chakra होता है वो क्लोज हो जाता है, मतलब वो जो chakra घूम रहा है, जो रिवॉल्व हो रही है अंदर एनर्जी सोर्स, जो अंदर मशीन चल रही है, वो बंद हो जाती है।
इस चक्कर में आइसोलेशन के अंदर वो चले जाते हैं और लोग भी उनके पास आना पसंद नहीं करते। तो जिन लोगों का हार्ट चक्र ओपन होता है उनके पास लोग अपने आप अट्रैक्ट होते रहते हैं। आप में से जो जो लोग जिम करते हैं, अचानक किसी बंदे की एंट्री होती है, उसकी बॉडी बहुत अच्छी नहीं होती, पर सबके सब लोग उसको देखने लग जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? कई आपके ऐसे दोस्त हो गए जो किसी भी ग्रुप के अंदर जाते हैं और एकदम घुल मिल जाते हैं, सब लोग उनसे बातें करने लग जाते हैं। अगर आप कोई अननोन से मिलते हैं तो आपका अपने आप मन करता है भाई मैं इस बंदे से बात करूं। ये सारा का सारा चक्रा का गेम है। तो ठीक है दोस्तों, यही थी इंट्रोडक्शन ऑफ चक्रा। आशा करता हूं आपको बात समझ में आई होगी और आप फॉलो करेंगे पूरी की पूरी सीरीज को। और अगर आप ये पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो भाई प्लीज नीचे Subscribe दबा दीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइए ताकि हम जब भी नई वीडियो डालें तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए। तो प्लीज लाइक, शेयर, नीचे कमेंट, Subscribe तो कर ही लिया आपने। तो ठीक है, बाय, गुड नाइट, शबा खैर, खुदा हाफिज।